वन आज का जो हमारा टॉपिक है वो है the heart of the tree, जो कि इंग्लिश की पोएम है और क्लास नाइन्थ और टेंथ ICSE की पोएम है। इस पोएम में जो मेन चीज़ें बताई हैं, जो मेन इस पोएम का मोटिव है वो क्या है कि हमें ढेर सारे ट्रीज़ प्लांट करने चाहिए। अब ट्रीज़ क्यों प्लांट करने चाहिए, ट्रीज़ प्लांट करने का क्या बेनिफिट होता है, वो इस पोएम में लाइन बाय लाइन हम जब पढ़ेंगे तो हमें पता चलेगा। तो स्टार्ट करते हैं पोएम से बिना टाइम वेस्ट किए। तो इसकी पहले लाइन है इस आ, अच्छा, इस पोएम में एक पैटर्न फॉलो होगा, वो ये कि पहले poet पूछेंगे, क्वेश्चन करेंगे और फिर उसी चीज़ का वो खुद ही आंसर भी देंगे, ठीक है। तो इस पूरी पोएम में यही एक पैटर्न फॉलो होगा कि पहले तो poet पूछेंगे कि हमें क्यों प्लांट करना चाहिए, क्यों नहीं प्लांट करना चाहिए, वो क्वेश्चन करेंगे, उसके बाद वो खुद आंसर्स देंगे। तो स्टार्ट करते हैं पहली लाइन से। What does he plants who plants a tree? वो इंसान जो कि ट्री को प्लांट कर रहा है वो क्या प्लांट कर रहा होता है? It means कि जो अगर कोई इंसान पौधे लगा रहा है तो वो क्या लगा रहा है? क्या वो सिर्फ और सिर्फ पौधे लगा रहा है, या मतलब पूछ रहे हैं इससे एक, अ, poet कि अगर कोई इंसान पौधे लगा रहा है तो उससे क्या होता है? He plants a friend of sun and sky. वो सिर्फ एक पौधे नहीं लगा के छोड़ रहा है, वो किसको प्लांट कर रहा है? सूरज का और आसमान का दोस्त को प्लांट कर रहा है, ठीक है। मतलब कि जो ट्री है उसकी दोस्ती किससे हो जाएगी, उसके किसके कौन फ्रेंड्स बन जाएंगे, जो सन है और जो स्काई है। He plants the flag of breezes free. यहाँ ब्रिजेस फ्री का मतलब है कोल्ड विंड्स, ठीक है, सॉफ्ट, हल्की हल्की कोमल कोमल जो हवाएं चलती हैं वो उसको भी प्लांट कर रहा है। क्यों? क्योंकि जब पेड़ बड़ा हो जाएगा तो क्या होगा, हवाएं चलेंगी तो वो हम लोग को भी अच्छी लगती हैं और बिल्कुल सब हवा सब कुछ ही होता है। हम लोग क्यों पेड़ के नीचे जाके बैठ जाते हैं? क्योंकि हमको बहुत सारी हवाएं अच्छी लगती हैं, ठंडा लगता है। The shaft of beauty towering high, और जो शाफ्ट यहाँ पे उसकी स्टेम को बोला है, जो उसकी ब्रांचेस हैं, वो जो है वो इतनी हाई जा रही है जैसे कि लग रहा है वो टावर हो। कैसा लग रहा है? एज टॉल एज टावर हो। तो प्लांट क्या क्या किया वो, पहले तो वो सन का और स्काई का फ्रेंड प्लांट किया, फिर वो कोल्ड ब्रिजेस जो हवाएं हमें मिल सकती हैं उसका साधन प्लांट किया, और उसकी इतनी सुंदर सुंदर शाखाएं हैं जो कि कैसी लग रही हैं, एज टॉल एज टावर, जो कि किसकी तरह टॉल लग रही हैं, टावर की तरह। He plants a home to heaven align. अब वो वहाँ पे होम प्लांट कर रहा है, मतलब घर किसी का वहाँ पे बन सकता है। क्यों? जैसे हमारी जो चिड़ियाएँ रहती हैं वो किस पे रहती हैं, पेड़ों पे रहती हैं, ठीक है, वहाँ पे बंदर भी बैठते हैं, तो वो किसी का घर भी हो सकता है। तो he plants a home to heaven align for song and the mother croon of bird. और वहाँ पे चिड़िया बैठती हैं, अपने बच्चों का घोंसला बना, मतलब घोंसला बनाती हैं, उसमें उनके बच्चे रहते हैं, उनके लिए वो गाना गाती हैं, गुनगुनाती हैं। जैसे हमारी माएँ हमको लोरी सुनाती हैं, वैसे चिड़िया भी अपने बच्चों को सुनाती हैं, तो वो उनके लिए वहाँ पे गुनगुनाती हैं। The treble of heaven's harmony, और वहाँ पे लगता है कि स्वर्ग का जो ट्यून बजता है ना, मतलब इतना स्वर्ग का ट्यून तो कोई नहीं सुना है, बट हमें ये, हम ये कह सकते हैं क्यों, क्योंकि वो इतना पीसफुल होता है, इतना पीसफुल होता है। और जब जो चीज़ें हमें पीस देती है वो हमें हेवन लगती है, वो हमें स्वर्ग लगती हैं। तो वहाँ पे जब बर्ड्स बैठ के अपने बच्चों के लिए या ऐसे ही गुनगुनाती हैं अपनी, हाँ, तो वो कैसा लगता है कि एकदम म्यूज़िकल टोन्स चल रहे हैं और एकदम हेवन वाला वातावरण हो गया है। These things he plants who plants a tree. तो ये सारी चीज़ें एक इंसान प्लांट करता है जब वो एक ट्री को प्लांट करता है, ठीक है। तो सिर्फ और सिर्फ ट्री को प्लांट कर देना इट्स नॉट गुड ना, मतलब वो प्लांट कर रहा है तो उसका मोटिव क्या होता है, उसका मोटिव है कि वो इन सारी चीज़ों को साथ में लेके चल रहा है। इन वो एक ट्री प्लांट कर रहा है और इतनी सारी चीज़ें अपने आप हो जा रही हैं, उसके फ्रेंड्स बन जा रहे हैं, हमें हवा मिल जा रही है, चिड़ियों को रहने की जगह मिल जा रही है, वहाँ पे म्यूज़िकल नोट्स बजने लग रहे हैं और लग रहा है कि स्वर्ग जैसा माहौल हो गया है। तो ये सारी चीज़ें एक इंसान प्लांट करता है जब वो एक ट्री को प्लांट कर रहा होता है। तो अब नेक्स्ट स्टेंजा है इसका, फिर से क्वेश्चन, हमने आपसे कहा था कि पैटर्न रिपीटेड है, इसमें फिर से क्वेश्चन आया, what does he plant who plant a tree. Writer फिर पूछते हैं कि एक इंसान क्या प्लांट करता है जब वो ट्री प्लांट कर रहा होता है, तो इसका आंसर क्या वो दे रहे हैं, देखिए, he plant cool shade and tender rain. वो क्या है, अगर जैसे हम लोग रास्ते में चल रहे होते, बहुत कड़ी धूप है, एकदम गर्मी का माहौल चल रहा है, गर्मी का मौसम चल रहा है, उस वक्त अगर हमें कोई पेड़ दिख जाता है बड़ा सा घना सा या छोटा पेड़ भी, बस पेड़ दिख जाता है, तो हमें लगता है ना कि कुछ समय उसके पास जाके वहाँ बैठ जाएँ, थोड़ी उसकी ठंडी हवाएँ ले लें। तो क्या इसका क्या मतलब है, जो फर्स्ट लाइन है, ही प्लांट्स कूल शेड, वो हमारे लिए ठंडा शेड प्लांट कर देता है। और जाए आपको पता है कि रेन कैसे आती है, रेन की साइकिल क्या है, तो उसमें प्लांट्स का कितना बड़ा रोल है वो भी आपको मालूम है। तो वो हमारे लिए रेन लाने का भी काम करता है। बिना बारिश के तो कुछ नहीं हो सकता, बिना बारिश के हमें पानी नहीं मिलेगा, हमें खाना नहीं मिलेगा। क्यों खाना क्यों नहीं मिलेगा? क्योंकि जो हमारी लैंड है वो फर्टाइल नहीं हो पाएगी, वो हमारी फसल जो है वो उपजेगी ही नहीं, ठीक है। तो वो क्या क्या प्लांट कर रहा है, एक हमारे लिए कूल शेड प्लांट कर रहा है और साथ ही साथ क्या प्लांट कर रहा है हमारे लिए, रेन प्लांट कर रहा है, जिससे रेन आ सकेगी। And seeds and buds of day to be, और जो सीड्स हैं जो बर्ड्स हैं वो क्या होंगी, ग्रो कर पाएंगी। And years that fade and flush again, और जैसे जैसे ईयर बढ़ेगा, आगे साल बीतेंगे, वो ते, ते पेड़ जो है वो बड़ा होगा, उसकी ये सब जो चीज़, शक्ति है वो और बढ़ के सामने आएगी, ठीक है, ग्रो करेगी। He plants the glory of the plain, और जो प्लेन है मतलब कि जो हमारा इलाका है, ठीक है, वहाँ पे ग्लोरी मतलब सुंदरता बढ़ा देता है। अगर हमारा सिर्फ ऐसी घास बिछी हुई है, ठीक है, घास का इलाका है, वहाँ पे अगर पेड़ हैं, पौधे हैं बड़े बड़े सुंदर सुंदर, तो वो वहाँ की सुंदरता बढ़ा देता है, ठीक है। तो he plants the glory of the plain. He plants the forest heritage, और वो क्या प्लांट कर रहे हैं साथ ही साथ फॉरेस्ट के हेरिटेज को। इट मीन्स कि हमारा हेरिटेज क्या है? वो चीज़ें जो हमें बता, हमें हेल्प करती हैं, हमारी संस्कृति बताती हैं, हमारी हर चीज़ों में पीछे हमारा ऐसे पिलर बन के खड़ी रहती है, ठीक है? तो फॉरेस्ट हेरिटेज भी वो प्लांट करता है, क्योंकि हमारे लिए प्लांट ही सब कुछ है। प्लांट हमें पानी भी ला के देंगे, प्लांट हमें खाना भी देंगे, हमारे जीने का एकमात्र साधन है। हमें ऑक्सीजन भी प्लांट से ही मिलता है, हमारी बस एकमात्र साधन क्या है? प्लांट। तो वो हमारे लिए फॉरेस्ट हेरिटेज की तरह काम कर रहा है, वो हमें फॉरेस्ट हेरिटेज भी प्लांट करके देगा। The harvest of coming age, और जो हमारे आने वाली पीढ़ियाँ हैं, जैसे आज हैं, कल हमारे बच्चे होंगे, उनके बच्चे होंगे, तो अगर हमारे पास प्लांट्स रहेंगे, फॉरेस्ट रहेगा, तो ही ना उन्हें प्लांट से जो चीज़ें हम जो बेनिफिट्स पा रहे हैं, हमें जो फल फूल मिल रहा है, हमें जो खाने को मिल रहा है, हमें जो रेन का महसूस कर सकते हैं हम, हमें जो चीज़ें मिल रही हैं प्लांट से, तभी ना वो एंजॉय कर पाएंगे। तो उसके लिए हमें आज से प्लांट करना पड़ेगा। तो हमें अपनी फ्यूचर जनरेशन को दिमाग में रखते हुए, अपने अभी की चीज़ों को दिमाग में रखते हुए क्या करना है, ट्रीज प्लांट करने जितने भी हम कर सकें। उसके बाद the joy that unborn eye shall see, देखो आया ना वो लाइन, वो चीज़ें जो अनबॉर्न आईज हैं, मतलब जो अभी जन्म नहीं ली है बट जिनको वो चीज़ें देख सकें। अब हम सारे पेड़ को नष्ट कर दे रहे हैं, डिफॉरेस्टेशन बहुत तेज़ी से हो रहा है, तो क्या होगा आने वाले समय में? बस प्लांट की क्या फ़ोटोज़ दिखाओगे? नहीं ना, उनको देखना है प्लांट क्या होता है, कैसा माहौल होता है, तो उसके लिए हमें आज से प्लांट करना पड़ेगा, तब चीज़ें बेहतर हो पाएंगी। These things he plants who plants a tree, ये सारी चीज़ें वो एक इंसान प्लांट करता है जो कि एक ट्री को प्लांट कर रहा होता है। तो नेक्स्ट स्टैंजा इसका है, what does he plants who plants a tree. एक इंसान जो ट्री को प्लांट कर रहा होता है वो और क्या-क्या चीज़ें प्लांट कर रहा होता है। He plants in sap a leaf and a wood, वो प्लांट के साथ साथ लीफ को रखता है, उसकी वुड का यूज़ करता है, लीफ है, सब चीज़ों का यूज़ करता है, उसको वो बेनिफिट होता है, ठीक है। In love of home and loyalty, और अगर सबसे वफादार कोई चीज़ है तो वो है पेड़, क्योंकि अगर हम उसको पानी देंगे, खाद देंगे, उसकी सेवा करेंगे तो वो बड़ा होने के बाद इतनी हमें चीज़ें देता है, हमें प्रोटेक्शन करेगा, हमारे लिए शेड बनेगा, रेन आएगी, उससे ऑक्सीजन मिलेगा, खाने का सामान मिलेगा, और क्या ही चाहिए, सब कुछ तो कर रहा है, लव और लॉयल्टी दे रहा है हमें वो। And forecast thought of civil goods, और जो इंसान प्लांट करता है उसको लोग भी ये समझते हैं कि वो बहुत अच्छा है, वो नेचर से प्यार करने वाला इंसान है, उसकी जो सराउंडिंग है, उसका जो इन्वायरमेंट है, उसमें भी उसकी इमेज अपग्रेड करती है, ठीक है। तो ये एक इंसान के लिए भी बेनिफिट हो गया। His blessings on the neighbourhood, और जो एक इंसान होता है अगर वो सिर्फ अपने घर में मान लीजिए ट्री प्लांट कर रहा है तो वो सिर्फ अपने लिए नहीं प्लांट करता, वो ट्री प्लांट कर रहा है तो वो पूरे के पूरे नेबरहुड, जो भी उसके पड़ोसी हैं या जो भी चीज़ें हैं, उन सब के लिए एक ब्लेसिंग का रूप होता है, क्योंकि वो कैद नहीं कर लेगा ना ऑक्सीजन को, वो हवाओं को कैद नहीं कर सकता, वो सबको मिल रही होती है। तो वो एक ब्लेसिंग प्लांट कर रहा होता है किस चीज़ के लिए, अपने नेबरहुड के लिए।
Holds all the growth of our land और अगर हमारे लैंड में प्लांट लगे रहेंगे तो जो सॉइल एरोजन होता है, जो सॉइल ऊपरी परत ही हट जाती है, फर्टाइल नहीं रह जाती है। अगर प्लांट लगे रहेंगे तो उनकी जड़ें उनको पकड़ी रहेंगी और अगर वो पकड़ी रहेंगी तो हमारा लैंड इनफर्टाइल नहीं होगा, वो फर्टाइल रहेगा, ठीक है। तो वहाँ पे हम आराम से चीज़ें और ग्रो करवा पाएंगे। तो ये हमारे लिए एक ये भी हुआ, सॉइल इरोजन को भी बचाएगा। A nation growth from sea to sea starts in the hearts who plants a tree. और जो हम जानते हैं जो एक नेशन का ग्रोथ होता है वो सी टू सी होता है। इट मीन्स पोर्ट से सामान आना, सामान भेजना, हवाई जहाज़ से भेजना, ये सब चीज़ें होती हैं। बट अब जो इंसान होता है, जो ट्री को प्लांट कर रहा होता है, वो दिल से पूरे सराउंडिंग को क्या करता है, नेशन को ग्रोथ की तरफ लेके जाता है। तो ये पूरी की पोयम इसी चीज़ पर डिपेंडेंट है कि आखिर हमें प्लांट क्यों प्लांट करना चाहिए। तो इसमें बहुत सारी चीज़ें बताई गई हैं कि वो कैसे किसी का घर बनता है, किसी के लिए शेल्टर हो जाता है, किसी को बारिश का पानी मिल रहा है, खाना मिल रहा है, गुड सिविलियन हो रहा है, दूसरों के लिए ब्लेसिंग्स हो रही है। तो ये सारी चीज़ें मिलती हैं अगर हम किसी एक ट्री को प्लांट करते हैं। तो मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है, क्यों ना एक ऐसा काम किया जाए, अपने हर एक बर्थडे पे हम एक ट्री प्लांट करें। बाकी सब तो हम करते हैं, सेलिब्रेशंस तो हम कर रहे हैं, बट एक काम करते हैं, एक ट्री प्लांट करते हैं। और अगर ऐसा हर एक इंसान करने लगा, सोचिए कितने ज़्यादा ट्री प्लांट हो जाएंगे। तो इसी मोटिव के साथ ये पूरी पोएम ख़त्म होती है। होप आपको समझ में आया हो, आपको अंडरस्टैंड हो पाई हो हर चीज़ें। और अगर आपको पसंद आया है तो आपको पता है आपको क्या करना है, आपको लाइक करना है, शेयर करना है और सब्सक्राइब करना है। और हाँ, बेल आइकन को बिना भूले बजाना है, अदरवाइज़ आपको मेरी नोटिफिकेशन तो मिलेगी ही नहीं। इसलिए ये सब कुछ करें और लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें आप सब, ठीक है। तो थैंक यू. और हाँ, मेरे 900 सब्सक्राइबर्स हो गए हैं, ओनली 100 आर लेफ्ट, और 100 बचे, जैसे ही 100 कंप्लीट होंगे, 1000 होंगे, मैं लाइव आऊँगी आप सबसे इंट्रैक्शन करने के लिए, मिलने के लिए, ठीक है। Okay, bye bye, take care all of you.